आज हम आपको कुछ ऐसे जनजातियों के बारे में बताएँगे जिनके बारे में जानने के बाद आपको काफी हैरानी भी होगी और डर भी लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक, जहाँ भारत में शवों को जलाया या दफनाया जाता है, वहीं दूसरी ओर एक ऐसी जनजाति है जहाँ लाशों को आधा जलाकर घर में सजाया जाता है। इंडोनेशिया के पापुआ न्यू गिनिया में रहने वाले दानी जनजाति के लोग आज भी अपने हैं अजीबो गरीब रीति रिवाजों के लिए जानी जाते हैं। यहाँ सबों को आधा जलाकर इस तरह से सजाया जाता है कि वह लाशें प्रिजर्व हो जाती है। यहाँ तक कि जब इस ट्राइब में जब भी किसी की मौत होती है तो उसका अंजाम महिलाओं को भुगतना पड़ता है। रिलेटिव की मौत पर महिला के हाथ की एक अंगुली काट दी जाती है। जितने रिश्तेदार मरते हैं, महिला की बॉडी से उतनी अंगुलियाँ काट ली जाती हैं, जो काफी गलत है। खैर, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते क्योंकि ये इनकी अजीबो गरीब रीति रिवाजों में से एक है। नंबर दो, ये सुनने में थोड़ा अजीब है पर सच है। दुनिया में एक जनजाति ऐसी है जहाँ के लोग इंसान को जलाने के बाद बची हुई राख का सूप बनाकर पी जाते हैं। लेकिन ऐसा क्यों किया जाता है, कहाँ होता है और कौन वो लोग हैं जो ऐसा करते हैं? ये लोग दक्षिण अमेरिका के एक आदिवासी समुदाय यानोमामी से आते हैं। उनकी अपनी रिवाज, अपनी परंपराएँ हैं। यानोमामी जनजाति के लोग वेनेजुएला और ब्राजील के कुछ हिस्सों में रहते हैं। इस परंपरा के तहत यानोमामी जनजाति के लोग मृत व्यक्ति की हड्डियों की राख का सूप बनाते हैं। ये इनकी परंपरा का हिस्सा है। सूप बनाने की प्रक्रिया ये है कि जब इनके परिवार का कोई सदस्य मर जाता है तो उसे जलाने के बाद बची हुई राख को केले से बनाए गए एक सूप जैसी चीज में डाल दिया जाता है। इस सूप की प्रक्रिया का ये मतलब कतई नहीं है कि ये लोग किसी अपने के जाने का दुख नहीं मनाते, बल्कि दुख में रोते और शोक गीत भी गाते हैं। चूंकि जैसा हमने पहले बताया कि ये उनके अंतिम संस्कार की परंपरा है, तो बस उसी का पालन सदियों से करते हैं। आमतौर पर दुनिया के हर धर्म, हर समुदाय के लोगों की मृत्यु होने पर उसकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना की जाती है। यानोमामी जनजाति का भी यही मानना है कि ऐसा करने से मृतक की आत्मा की शांति होती है, साथ ही उसकी आत्मा की रक्षा होती है। और ऐसे ही दिल दहला देने वाले फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें।